नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the News Launcher. एक खबर मिल रही है कि Congress में अब बेलगाम बेकाबू छत्रपों पर काबू करने की तैयारी हो चुकी है, उनके पर कतरने की तैयारी हो चुकी है। क्या यह संभव है? आज की Congress में, आज की Congress की लीडरशिप में क्या यह साहस है कि उन छत्रपों का जो पार्टी पर बोझ बन चुके हैं, पार्टी में परजीवी जैसे हैं, उन पर लगाम लगा सकती है या उनसे मुक्ति पा सकती है? इस मुक्ति की पूरी प्रक्रिया को समझने के लिए और Congress के भीतर किस तरह उत्थान और पतन की कहानी चली आई है, इसको समझने के लिए इंदिरा गांधी को समझना जरूरी है। वो इंदिरा गांधी जिनको कहा जाता है कि उनकी राजनीति में शुरुआत ही एक बागी के तौर पर हुई थी। लाल बहादुर शास्त्री के निधन के बाद स्वाभाविक उत्तराधिकारी माना जा रहा था मोरारजी देसाई को, लेकिन उसी वक्त इंदिरा आती हैं बागी बनकर। के कामराज चाहते हैं कि इंदिरा आए पार्टी में और उनके हाथ में कठपुतली की तरह खेलें, लेकिन इंदिरा के मन में कुछ और था। यह चर्चा आज की Congress की लीडरशिप के लिए है और जो प्लान जिसकी चर्चा मैं करने जा रहा हूं, शायद वो प्लान mallikarjun kharge के घर तैयार हो चुका है, उसकी चर्चा करने जा रहा हूं। और उसी को समझने के लिए के कामराज जिस गुड़िया को अपने हाथ में कठपुतली बनाकर रखना चाहते थे, उस गुड़िया जो बाद में दुर्गा बन गई, उस इंदिरा गांधी का जिक्र करना जरूरी है कि Congress की लीडरशिप आज इंदिरा से कितना सबक ले सकती है। मोरारजी देसाई और के कामराज, वो इंदिरा तब तक बागी के छवि में रही Congress में जब तक इंदिरा गांधी उस कथित इंटरनल डेमोक्रेसी को अपनी मुट्ठी में नहीं कैद कर ली। और फिर के कामराज, मोरारजी देसाई सब देखते रह गए। वो दौर आया जब मोरारजी देसाई को पार्टी छोड़ना पड़ा। इंदिरा के खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत इस देश के किसी भी राज्य के किसी भी कांग्रेसी छत्रप में नहीं रही। इंदिरा के हर हुक्म का तामील होता था और वो दौर भी आया जब राष्ट्रपति भवन की चौखट पर, राष्ट्रपति भवन के फ्रेम में कहीं से भी फिट ना बैठने वाले ज्ञानी जैल सिंह को एक बार इंदिरा ने नाम ले लिया और राष्ट्रपति बन गए।
राष्ट्रपति के रूप में ज्ञानी जैल सिंह और उनका आचरण क्या था, इस बात को भारतीय राजनीति में तमाम लोगों ने बहुत बेहतर ढंग ढंग से विश्लेषित किया है। यहां तक कि ज्ञानी जैल सिंह ने नॉमिनेशन के वक्त यह कहा था इंदिरा गांधी को लेकर के कि मैडम अगर अपने घर का फ्लोर साफ करने के लिए भी कहेंगी तो मैं करूंगा। यह उदाहरण इसलिए है क्योंकि लीडरशिप, उसका रसूख, उसका जलवा, उसका जलाल क्या होता है, कई बार पार्टियों को चलाने के लिए, पार्टी को पतन से फिर उभार पर लाने के लिए, उसके उत्थान के लिए नेतृत्व में, लीडरशिप में यह ताकत आनी जरूरी होती है। फैसले छत्रपों पर सोचकर, छत्रपों के बारे में सोचकर नहीं लिए जाते हैं, फैसले एक जगह से होते हैं। शायद Congress में आज वो ताकत नहीं दिख रही है और वही ताकत नरेंद्र मोदी में एक फैसला, एक पर्ची आपने तीन राज्यों में मुख्यमंत्री चुन मनोनयन होते हुए देखा है। पर्ची जाती है और सब के सब टॉप टू बॉटम सिर्फ ताली बजाते हैं। यहीं पर Congress मोदी से मात खा जाती है। इन तीन राज्यों में, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ में बीजेपी से Congress को करारी हार मिली। समीक्षा बैठकें हुई। समीक्षा बैठक पर मैं अभी उदाहरण के साथ आपको उत्तर प्रदेश की एक बात बताऊंगा कि समीक्षा बैठक होती कैसे है इस दौर की Congress में। समीक्षा बैठकों का दौर शुरू हुआ, मध्य प्रदेश की हार की समीक्षा हुई, छत्तीसगढ़ के हार की समीक्षा हुई, राजस्थान के हार की समीक्षा हुई, औपचारिकताएं पूरी हो गई, लेकिन ढाक के तीन पात। उन समीक्षा बैठकों का नतीजा क्या निकला? क्या किसी भी प्रदेश अध्यक्ष का इस्तीफा हुआ? किसी भी सीएलपी लीडर का इस्तीफा हुआ? नहीं हुआ। आखिर क्यों? हार का जिम्मेदार कौन? ईवीएम का मुद्दा उठाना है, लेकिन टाइमिंग, क्या टाइमिंग वो जब आपको करारी हार मिली हो और हार छिपाने के लिए ईवीएम को सामने कर दिया जाए? ईवीएम पर जनमत संग्रह हो, ईवीएम पर लड़ाई हो, ईवीएम पर न्यायपालिका में जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं, दलीलें रखें, चुनाव आयोग में जाएं, ईवीएम हटवा दें, बैलेट पे आ जाएं। लेकिन क्या जब चुनाव में करारी हार मिली है तो उसकी समीक्षा के नाम पर ईवीएम को आगे रख करके अपनी अपनी जिम्मेदारियों से बच सकता है कोई लीडर, कोई नेता, कोई छत्रप? कमलनाथ हो, दिग्विजय सिंह हो, सचिन पायलट हो, अशोक गहलोत हो, भूपेश बघेल हो, टी एस सिंहदेव हो, क्या किसी की जिम्मेदारी, किसी की भूमिका तय की गई? आखिर इस्तीफा लेना या इस्तीफा स्वेच्छा से देना नजर क्यों नहीं आया कहीं भी? आखिर क्यों?
इसी विषय पर जो जानकारी मिली, mallikarjun kharge के घर एक बैठक हुई। Kharge साहब के घर बैठक का होना महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि mallikarjun kharge के आने के बाद Congress में जो स्ट्रेट सीधे फैसले लेने की उम्मीद जगी थी, वो फैसले, वो उम्मीद कुछ ही दिन में दम तोड़ दी। दम तोड़ने की वजह भी थी। इन छत्रपों को यह पता था कि अपना बचाव कहां किया जा सकता है, कहां जा करके अपने आप को सुरक्षित वापस निकाला जा सकता है। कोई सोनिया गांधी, कोई rahul gandhi, कोई प्रियंका गांधी, उनके सीधे टच में रहने का इस्तेमाल mallikarjun kharge के फैसलों को प्रभावित करने में करता रहा। लेकिन जो बैठक की खबर आई, उस बैठक में शायद इस निर्णय पर पहुंचा गया है कि अब वो वक्त आ गया है जब कठोर फैसले लिए जाएं। और बैठक में Kharge साहब को कुछ नेताओं ने, जिनके नाम की चर्चा अभी गैरवाजिब है, जब तक इंप्लीमेंटेशन नहीं दिखने लगता है, उस बैठक में ये चर्चा की गई और Kharge को ये सलाह दी कुछ नेताओं ने, कुछ उन नेताओं ने जो Congress के बारे में अब भी शायद ईमानदारी से सोच रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब वो वक्त आ गया है जो परजीवी समान छत्रपों को या परजीवी समान ऑफिस बेरर्स को, स्वयंभू बड़े नेताओं को अब पार्टी में साइडलाइन किया जाए, उनकी भूमिका को खत्म किया जाए, उन्हें घर बिठाया जाए। वो घर बिठाने का वक्त आ चुका है। घर बिठाने के लिए किसके किसके लिए मुफीद वक्त है, ये लिस्ट आप भी जान, जानते हैं। इसके पहले direct hit with Ashok Wankhede में Ashok Wankhede जी ने नाम के साथ चर्चा की थी, वो फहरिस्त बताई थी। उस फहरिस्त में बड़े सारे नाम थे। मध्य प्रदेश के प्रभारी और प्रभारी साहब से लेकर के प्रदेश में अपने अपनी मर्जी से टिकट बांटने से लेकर के और चुनाव अभियान तक, कैंपेनिंग तक चलाने वाले नेताओं के नाम थे। उन नेताओं के नाम पर चर्चा हुई और ये कहा गया कि अब आप फैसले लीजिए। अब समीक्षा सिर्फ औपचारिक न हो, समीक्षा ठोस हो। और इस ठोस समीक्षा की बात पर मैं उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव के बाद का चर्चा जरूर करूंगा, मैं जिक्र करूंगा। और ये जिक्र उस समीक्षा बैठक में शामिल होने वाले एक प्रत्याशी द्वारा मुझसे किया गया था। ये उसके मन की पीड़ा थी।
जब 2022 के विधानसभा चुनाव में करारी शिकस्त मिली Congress पार्टी को, उसके बाद लखनऊ में सभी प्रत्याशियों को बुलाया गया समीक्षा के लिए। उस समीक्षा बैठक में दिल्ली से भी प्रतिनिधि गए। उस चुनाव में प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में फेस थी। उत्तर प्रदेश में प्रियंका के अगुवाई में चुनाव लड़ा गया था। लड़की हूं लड़ सकती हूं के नारे के साथ, प्रियंका के नारे के साथ वो पूरा का पूरा चुनाव कैंपेन किया गया था। लेकिन भयंकर हार मिली, भयंकर हार मिली। उस हार के बाद लखनऊ में यूपी Congress के मुख्यालय में, दफ्तर में जो समीक्षा बैठक हुई, जिसमें दिल्ली के प्रतिनिधि सामने बैठे थे, वो सिर्फ हंसी ठिठोली, तंज और एक दूसरे की, की खिंचाई के सिवाय उस समीक्षा बैठक में कुछ नहीं था। चाय समोसा, इसके अलावा कुछ था तो चाय समोसा था। मुझे एक प्रत्याशी की जुबानी बता रहा हूं, बताया कि उस बैठक में मंच पर बैठे हुए जो समीक्षा करने बैठे थे बड़े नेता, जिन्हें रिपोर्ट तैयार करनी थी, वो रिपोर्ट तैयार करने वाले नेता वहां सामने बैठ करके ठहाके लगा रहे थे, जब एक दूसरे की वहां पर टांग खींच रहे थे प्रत्याशी और नेता। समीक्षा बैठक में लोग एक दूसरे से पूछ रहे थे, मंच पर बैठे कुछ नेता पूछ रहे थे, अरे कितने से आप हारे हो? तो सामने वाला जवाब नहीं देता था, तो कहते थे कितना मिला वोट ये तो बता दो, 500 मिला, अच्छा हजार भी नहीं मिला, और हजार भी नहीं मिला कह के ठहाके लगाते थे। उस बैठक में अजय लल्लू, जो उस समय यूपीसीसी के अध्यक्ष थे, मुखिया थे, वो भी चुनाव हारे थे। उनके परफॉर्मेंस पे भी सबने ठहाके लगाए। ये समीक्षा बैठक थी और वो समीक्षा बैठक खत्म हो गई। उस समय समीक्षा बैठक पर मैंने चर्चा भी की थी, जो रिपोर्ट तैयार की गई थी उस रिपोर्ट में बूथ वाइज किस बूथ पर कितना वोट मिला, बूथ वाइज सारा आंकड़ा आ चुका था, शायद उन आंकड़ों को भी नहीं सम्मिलित किया गया। और सबसे बड़ा नमूना आपको बताऊं, जब मीडिया में खबरें आ गईं कि उत्तर प्रदेश में Congress ने हार की समीक्षा कर ली और अपना इतने पन्ने की रिपोर्ट सौंप दी Congress के दिल्ली लीडरशिप को, सेंट्रल लीडरशिप को, उसके बाद दो दिन बाद एक प्रत्याशी को फोन आता है कि आप बूथ वाइज जरा भेज दीजिए कि आपको हर बूथ पर कितने वोट मिले हैं। मेरे जानकारी में जब ये बात आई तो मैंने पूछा, मैं समझ नहीं पाया। मैं सोचा भाई रिपोर्ट समीक्षा हो गई, रिपोर्ट चली गई दिल्ली में पार्टी Congress के हाईकमान के पास। अब हाईकमान के पास रिपोर्ट चली गई, तब बूथ वाइज प्रत्याशी से मांग रहे हो कि कितने वोट मिले हैं, तो फिर समीक्षा की रिपोर्ट में क्या भेजा भाई? समीक्षा की रिपोर्ट में आपने क्या भेजा? ये उदाहरण इसलिए बताया हूं कि समीक्षा बैठकें ऐसे ही अंतहीन निष्कर्षहीन और फॉर्मेलिटी के लिए, औपचारिकता निभाने के लिए चाय समोसे के साथ हंसी ठिठोली में खत्म हो जाती है। लेकिन इस बार जो बैठक हुई है, इस बैठक में mallikarjun kharge को जो ताकत मिलने वाली है वो ताकत rahul gandhi से मिलेगी, वो ताकत सोनिया गांधी से मिलेगी, क्योंकि आज भी Congress में अंतिम फैसला सोनिया गांधी लेती हैं या ले सकती हैं। सोनिया गांधी के लिए फैसले पर कोई प्रश्न चिन्ह नहीं उठा सकता है, कोई उंगली नहीं खड़ा कर सकता है। और अगर सोनिया गांधी और rahul gandhi से अब सर्जरी, फाइनल सर्जरी का पावर, फाइनल सर्जरी की हरी झंडी mallikarjun kharge को मिल जाती है, तो अब वो वक्त है जब Congress 2024 के चुनाव में वक्त कम बचा है, बहुत कम वक्त बचा है। इस वक्त में अलग-अलग राज्यों में बीजेपी को ही देखते हुए आप देखिए, मोहन यादव के नाम, शर्मा का नाम, भजनलाल शर्मा का नाम, सोशल इंजीनियरिंग को देख करके, विपक्ष के मुद्दों की हवा निकालने की टैक्टिक्स को देख करके किस तरीके से सामने लाया गया। आज भी मध्य प्रदेश में जो तस्वीरें हैं, जिस तरीके से शिवराज को लेकर लोगों में संवेदना है, रिस्क है कि मोदी को भारी पड़ सकता है, लेकिन मोदी ने जो फैसला लिया उस फैसले के बाद शिवराज सिंह चौ-, चौहान से होने वाले नुकसान की भी परवाह नहीं की और उस, उस नुकसान को काउंटर करने की शायद तैयारी भी शुरू कर चुके होंगे। लेकिन मैं यहां पर विषय यह नहीं है कि मोदी का फैसला सही है या गलत है, फैसला पार्टी को चलाने के लिए, और ये मोदी ने कहां से सीखा होगा, मैं आज भी कहता हूं, इस पर हमारे चैनल पर चर्चा होती है कई विष-, कई, अ, पुराने लोगों से जो 40-50 साल से पत्रकारिता कर रहे हैं, जिन्होंने इंदिरा गांधी का दौर देखा है, उनसे भी बातचीत होती है, तो कहते हैं कि मोदी बेसिकली इंदिरा गांधी से सीख करके पार्टी चला रहे हैं। पार्टी चलाया कैसे जाता है? पार्टी बिना अथॉरिटी के नहीं चल सकती है, और वो अथॉरिटी ऐसी होनी चाहिए जिस अथॉरिटी को कोई चैलेंज न कर सके। Congress में पायलट और गहलोत का झगड़ा मूक दर्शक बना हाईकमान। क्या ये झगड़ा इंदिरा गांधी के Congress में होता तो मूक दर्शक होती इंदिरा गांधी? पार्टी से लोग निकाल दिए जाते थे या पार्टी छोड़ने पर मजबूर हो जाते थे, लेकिन उनको पार्टी में जोर आजमाइश करने की कतई इजाजत नहीं थी।
मध्य प्रदेश में खंड खंड Congress रही, टुकड़ों टुकड़ों में Congress रही। कमलनाथ ने पूरी पार्टी को इस चुनाव में अपनी मुट्ठी में कैद करके रखा और खुद छिंदवाड़ा से बाहर नहीं निकले। क्या ये इंदिरा गांधी के Congress में संभव था? शायद नहीं संभव था। इसीलिए ये वक्त है जो बैठक mallikarjun kharge के घर हुई है, जो जानकारियां हमें मिली हैं कुछ सूत्रों से कि Kharge साहब के यहाँ ये बैठक हुई और ये तय किया गया है कि अब वो वक्त आ चुका है। बस जो तय हुआ है इसमें जहां rahul gandhi और सोनिया गांधी की शक्ति समाहित हो गई, Congress का पुनर्जीवन शुरू हो जाएगा और शायद 2024 में जिस परिणाम की किसी को उम्मीद नहीं है, जिसे अप्रत्याशित माना जा रहा है, कुछ लोग तो असंभव मान रहे हैं, वो शायद संभव के बहुत करीब पहुंच जाएगा और इंडिया अलायंस और भी ताकतवर हो जाएगी अगर Congress, क्योंकि Congress नेचुरली इंडिया अलायंस की लीडर है। ऐसे में अब इंतजार है कि क्या congress party का हाई कमान mallikarjun kharge अब इन छत्रपों पर डायरेक्ट हिट करने के लिए तैयार हैं या नहीं तैयार हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप देखते रहिए the News Launcher, राजनीति के भीतर की खबरें, खबरों के भीतर की खबरें और उनका संपूर्ण विश्लेषण आपको News Launcher पर मिलता रहेगा। मुझे इजाजत दीजिए, नमस्कार।